ऐसा कोई जैसी किसी की आत्मा की अवस्ता होती है वो संतों से, गुरूं से उतनी ही उर्जा ग्रहन कर सकता है उतनी गहराई में जा सकता है इसलिए हर एक के समझने के स्तर के हिसाब से आत्मा के स्तर के हिसाब से उसे गहराई समझ में आती है अर्थ समझ में आते हैं जैसे शीर सागर का मंथन करने पर अमरित निकला तो पहले उसमें से विश बहार आया तो जब हम अपने भीतर अपने मन का मंथन करेंगे तो सारी नाकर आत्मक ताविचार वो सब बहार निकलना शुरू हो जाएंगे क्योंकि ये विश निकलेगा तब ही अमरित मिलेगा अमरित और विश दोनों इकठे नहीं रह सकते